नमस्कार, The News पर स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ शेरिन। कल rajya sabha में आरएलडी प्रमुख jayant chaudhary का ना जाना और सपा rajya sabha सांसद कपिल सिब्बल का अनुपस्थित रहने को लेकर आज लगातार सियासी गलियारों में चर्चा हो रही है और लगातार ये सवाल उठ रहा है कि 2024 के चुनाव से पहले क्या akhilesh yadav से अलग हो जाएंगे jayant chaudhary, क्या I.N.D.I.A अलायंस को लगेगा बड़ा झटका और क्या आरएलडी की बढ़ रही है भारतीय जनता पार्टी से नजदीकियां और इसीलिए कल jayant chaudhary नहीं पहुंचे थे क्या rajya sabha. तमाम इस तरीके के सवाल जो हैं वो आज सियासी गलियारों में jayant chaudhary को लेकर उमड़ रहे हैं और जनता सवाल पूछ रही है। पर इसी बीच हम आपके लिए ये बता दें कि आज जहां एक तरफ rajya sabha में अनुपस्थिति को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं कि jayant chaudhary आखिरकार arvind kejriwal को समर्थन करने के लिए कल rajya sabha क्यों नहीं पहुंचे, तो वहीं दूसरी तरफ अब आरएलडी की तरफ से 2024 के चुनावों को लेकर एक और ऐलान कर दिया गया है, जिससे अब ऐसा लग रहा है कि akhilesh yadav की मुश्किलें अब और भी ज्यादा खड़ी हो सकती हैं, क्योंकि जिस I.N.D.I.A अलायंस को लेकर akhilesh yadav ये दावा कर रहे हैं कि 2024 में भारतीय जनता पार्टी को हार का मुंह देखना पड़ेगा, पर उसी 2024 के चुनाव से पहले आज आरएलडी प्रमुख jayant chaudhary ने ऐसी दो बातें कर दी हैं जिसके चलते अब akhilesh yadav की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। एक तरफ तो I.N.D.I.A अलायंस में जितने भी नेता हैं आज उनके जहन में भी ये सवाल उठ रहा होगा कि जो akhilesh yadav I.N.D.I.A अलायंस को आगे बढ़ाने को लेकर लगातार बड़ी बातें करते हैं, akhilesh yadav कई बार arvind kejriwal के साथ भी नजर आए हैं और कल जब उन्हें समर्थन करने की बात आई तो इन्हीं की पार्टी के दो rajya sabha सांसद, यानी कि अगर jayant chaudhary की बात करें तो उन्हें भी समाजवादी पार्टी की तरफ से ही rajya sabha भेजा गया है और कपिल सिब्बल जो कि rajya sabha की कुर्सी के लिए Congress को छोड़कर समाजवादी पार्टी में शामिल हो हो गए हैं, ये दोनों ही नेता जो हैं वो समाजवादी पार्टी की तरफ से हैं, दोनों rajya sabha सांसद हैं और ये दोनों ही कल rajya sabha में पेश नहीं हुए, जिसको लेकर आज समाजवादी पार्टी की तरफ भी उंगलियां खड़ी हो रही हैं। तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें तो इन लोकसभा चुनाव से पहले jayant chaudhary ने akhilesh yadav से 10 सीटों की मांग कर दी है। जी हां, अब देखना अहम रहेगा कि 10 सीटों को लेकर जो है वो मांग कर दी गई है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पैठ जमाना चाहते हैं अब आरएलडी प्रमुख jayant chaudhary, और इसीलिए अहम जो सीटें हैं, जो निर्देश ये करती हैं और तय करती हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश की राजनीति, उन दसों की दसों सीटों पर पैर जमाने की बात जो है ये आरएलडी के प्रमुख jayant chaudhary और आरएलडी की तरफ से की गई है। देखना अहम रहेगा कि पूरी 80 सीटों पर चुनाव लड़ने की बात कहने वाले akhilesh yadav क्या आ, 10 सीटें जो हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश की देंगे jayant chaudhary के लिए। और इसी के साथ हम आपके लिए बता दें कि जो 10 सीटों का ऐलान किया गया है, 10 सीटों की हिस्सेदारी की बात आरएलडी की तरफ से की गई है और ये 10 सीटें कोई ऐसी वैसी सीटें नहीं है, बल्कि ये वो सीटें हैं जो कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश की काफी ज्यादा अहम सीटें हैं, जिसमें से हाथरस है, मथुरा है, इसी के साथ बागपत है, नगीना है, कैराना है, ऐसी ऐसी सीटें हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश की जिनको आज मांगा गया है, यानी कि जिन पर बात की गई है। मुजफ्फरनगर जैसी सीटों पर जो है वो आ, मांग रखी गई है आरएलडी की तरफ से। अब देखना अहम रहेगा कि इस पूरे मा-, मामले पर सपा प्रमुख akhilesh yadav का क्या कहना होगा। दो तरीके की बातें आज सियासी गलियारों में लगातार की जा रही हैं। जिस तरीके से ए, कल अगर rajya sabha की बात की जाए तो rajya sabha में एक तरफ arvind kejriwal के इसी Delhi Services Bill को लेकर अगर बात की जाए और विरोध की बात की जाए तो विरोध दर्ज कराने के लिए Congress और आम आदमी पार्टी की तरफ से जो है वो व्हिप जारी किया गया था और Congress ने तो इतना ज्यादा समर्थन किया कि पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, जिनकी उम्र 90 साल है और वो व्हील चेयर में rajya sabha में रात के 11 बजे तक नजर आए और वो व्हील चेयर पर बैठे रहे। जब एक तरफ डॉक्टर मनमोहन सिंह आ सकते हैं तो क्या arvind kejriwal के लिए समर्थन करने के लिए jayant chaudhary नहीं आ सकते थे? क्या अब इंडी अलायंस से उनका मन भर गया है या फिर भारतीय जनता पार्टी में जल्द ही शामिल हो सकते हैं jayant chaudhary? आज इसी तरीके के सवाल जो हैं वो jayant chaudhary को लेकर उठ रहे हैं। और अगर बात करें jayant chaudhary और भारतीय जनता पार्टी के इतिहास की, यानी कि आरएलडी और BJP की, तो अभी वो समाजवादी पार्टी के साथ हैं, यानी कि 2022 के विधानसभा चुनाव से। पर इससे पहले जो है वो आरएलडी कई बार BJP के साथ अलायंस में चुनाव लड़ी है और उनके पिताजी यानी कि jayant chaudhary के पिताजी भी भारतीय जनता पार्टी के ही साथ थे। पर अब देखना अहम रहेगा कि जाटों के नाम पर राजनीति करने वाले jayant chaudhary आखिरकार किस तरीके से मोड़ लेते हैं और अब बात करते हैं उस जनता की जो कि आज सियासी गलियारों में तो लगातार इस मामले को लेकर चर्चा हो ही रही है, तो वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि 2024 के चुनाव से पहले कुछ बड़ा हो सकता है और झटका लगेगा akhilesh yadav और इंडी अलायंस के लिए, क्योंकि कल rajya sabha में जिस तरीके से चीजें हमने देखी कि एक तरफ कई ऐसे rajya sabha सांसद जिन्होंने arvind kejriwal का समर्थन नहीं किया और जो कारणवश यानी कि उन्होंने अपने अपने कारण तो जरूर बताए हैं पर उसके बावजूद भी वो लोग आ नहीं पाए। एक तरफ Congress इतना ज्यादा समर्थन कर रही है कि पूर्व प्रधानमंत्री को व्हीलचेयर पे बुलाया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ इस तरीके के लोग हैं कि जो जानबूझकर भी नहीं आए थे rajya sabha में। अब ऐसा लग रहा है कि अब इंडी अलायंस में बड़ा झटका यानी कि बड़ी फूट जो है वो पड़ सकती है। arvind kejriwal को लेकर पहले ही संदीप दीक्षित कह चुके हैं कि अब arvind kejriwal इंडी अलायंस से दूरी बनाएंगे। अब देखना अहम रहेगा कि कितनी ही पार्टियां एक साथ रह पाती हैं 2024 के चुनावों तक, जो अभी ये कह रही हैं कि हम लोकतंत्र को बचाने के लिए एक साथ आए हैं या फिर ये संविधान और लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई हम एक साथ लड़ेंगे। अब जनता की राय पर नजर डाल लेते हैं, क्योंकि इस मामले को लेकर, क्योंकि एक तरफ कपिल सिब्बल हैं, दूसरी तरफ jayant chaudhary हैं, इस मसले पर लगातार सियासी गलियारों में काफी ज्यादा उफान है। तरह तरह की राय जो है वो आज जनता सोशल मीडिया पर रख रही है। आ, एक नरवाल नाम के जो यूजर हैं नरवानिक, वो लिख रहे हैं कि वक्त की गंभीरता को देखते हुए मनमोहन सिंह व्हीलचेयर पर आ सकते हैं तो कपिल सिब्बल और jayant chaudhary का अनुपस्थित होना क्या संकेत देता है। और इसी के साथ जनप्रीत सिंह नाम के यूजर हैं, वो लिख रहे हैं कि will he switch to NDA before 2024, क्या jayant chaudhary स्विच कर लेंगे, एनडीए में आ जाएंगे 2024 के चुनावों से पहले। और इसी के साथ तमाम जो जनता है वो अलग-अलग तरीके की राय रख रही है। और राजा राम लोधी नाम के जो यूजर हैं वो लिख रहे हैं कि जब पूर्व प्रधानमंत्री सरदार मनमोहन सिंह वोटिंग के लिए संसद में उपस्थित रहे तो jayant chaudhary का गायब होना सवाल खड़े करता है। तो वहीं दूसरी तरफ एनसी नाम के जो यूजर हैं वो लिख रहे हैं कि jayant chaudhary ने आज सही में अच्छा नहीं किया है, जब इक्यानवे साल के डॉक्टर मनमोहन सिंह जी आ सकते हैं तो jayant chaudhary क्यों नहीं आए, ये काफी ज्यादा अजीब है। और वहीं सुधीर मिश्रा नाम के यूजर हैं, उन्होंने लिखा है कि rajya sabha में वोट के समय jayant chaudhary कहाँ थे, विपक्षी गठबंधन में फूट पड़ चुकी है, मोदी जी के सामने बहुत लोग आना नहीं चाहते, अब बहाने बताने का सिलसिला शुरू होगा और असली वजह सभी को पता है। अब इस तरीके से जो है तकाजे लगाए जाने लगे हैं और लगातार ये बातें की जाने लगी हैं कि अब, अब आखिरकार जो चार सांसद नहीं आए थे वो अपना अपना कारण बताएंगे कि क्यों वो rajya sabha में अनुपस्थित रहे।
और, और वजह भी बताई गई है आरएलडी के प्रमुख jayant chaudhary की तरफ से एक News चैनल के माध्यम से उन्होंने बताया है कि वो rajya sabha इसीलिए नहीं जा पाए क्योंकि उनकी पत्नी की सर्जरी हुई, उनका ऑपरेशन हुआ और इसीलिए उनकी पत्नी का ऑपरेशन था, इसीलिए उन्हें हॉस्पिटल जाना था और इसके चलते वो rajya sabha पे नहीं पहुंच पाए, कार्रवाई में हिस्सा नहीं ले पाए, वोट नहीं दे पाए। खैर, अब देखना अहम रहेगा कि ये jayant chaudhary का सिर्फ एक एक्सक्यूज है या फिर 2024 के चुनाव से पहले कोई एक बड़ी रणनीति जो है वो आरएलडी की तरफ से बनाई जा रही है, जिस तरीके से सियासी गलियारों में बार-बार jayant chaudhary का नाम सामने आ रहा है। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।